Hello friends, welcome tech fan club. दोस्तों मैं हूं कौशिक, आपके साथ स्वागत है न्यू वीडियो में। दोस्तों आज के वीडियो में बात करेंगे Realme के ओल्ड डिवाइस के Realme 3.0 Android 12 stable update के बारे में। सो दोस्तों आपको पता है हमने एक और वीडियो इससे पहले बनाया था इस टॉपिक के ऊपर, ये उस टॉपिक का पार्ट टू है और इसमें आपको देखने को मिलेगा एक नंबर सीरीज के अंदर भी Realme 3.0 Android 12 का स्टेबल अपडेट, मतलब Realme Old Device वो शायद प्रो हो या नंबर, वो उन डिवाइस के अंदर अपना realme ui 3.0 और Android 12 का अपडेट भी भेज रहा है, मतलब दो स्टेबल अपडेट देखने को मिल रहा है। तो आगे जाके क्या बाकी ओल्ड डिवाइस के अंदर भी देखने को मिलेगा Realme 3.0 update Android 12 का स्टेबल अपडेट, एक बिग क्वेश्चन है। साथ ही साथ Realme C15 के C15 Qualcomm edition इसके अंदर भी क्या देखने को मिलेगा, ये भी एक बिग क्वेश्चन है। तो सारे क्वेश्चन का थोड़ा थोड़ा आंसर हम देने की कोशिश करेंगे वीडियो के अंदर। अगर आपको ऐसी तरह का अपडेट रिलेटेड वीडियो के इंटरेस्ट है तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो, सारे बेल नोटिफिकेशन को भी ऑल में क्लिक करके रख सकते हैं ताकि ऐसे वीडियो की नोटिफिकेशन आपके पास सबसे पहले पहुंचे। सो बिना टाइम वेस्ट करके शुरू करते हैं आज का वीडियो। दोस्तों ओल्ड डिवाइस के बारे में बात करें तो सबसे पहले हम Narzo 20 Pro के बारे में बात करते हैं। Realme Narzo 20 Pro ये Realme का काफ़ी ओल्ड डिवाइस है। इसके अंदर भी हमें realme ui 3.0 का ईयरली एक्सेस यहाँ पे देखने को मिल रहा है और ईयरली एक्सेस के साथ साथ आपको यहाँ पे ओपन बीटा भी देखने को मिलेगा और साथ ही साथ आपको इस डिवाइस के अंदर Realme 20 Pro के अंदर Narzo जो 20 Pro है इसके अंदर आपको स्टेबल अपडेट भी देखने को मिलेगा, realme ui 3.0 Android 12 का स्टेबल अपडेट। और इसका जो क्राइटेरिया था वो हमने आपको बताने की कोशिश कर रहा हूँ यहाँ पे। जो इसका जो क्राइटेरिया है एप्लीकेशन के लिए जो गाइडलाइंस है, आपके फ़ोन में 60% प्लस बैटरी होना चाहिए और साथ ही साथ R M X two one six one eleven C point sixteen ये वाला वर्जन अपडेट आपके फ़ोन में होना चाहिए, तब जाके आप एयर एक्सेस के लिए यहाँ पे Realme Narzo 20 Pro के लिए अपडेट कर सकते हैं या फिर एयर एक्सेस के लिए अप्लाई कर सकते हैं। तो ये Realme Narzo 20 Pro के साथ जो ये काफ़ी ओल्ड डिवाइस है, इसके अंदर हमें Realme UI, पहले Realme UI 1.0 चलता था, उसके बाद Realme UI 2.0 आया, इसके अंदर अब realme ui 3.0 भी आ रहा है। मतलब आप समझ ही सकते हैं काफ़ी एक पुराना डिवाइस है और इसके अंदर भी realme ui 3.0 और Android 12 का स्टेबल अपडेट हमें देखने को मिल रहा है। बात करते हैं हम नंबर सीरीज़ के बारे में, जहाँ पे हमें देखने को मिल रहा है realme ui 3.0 और Android 12 का स्टेबल अपडेट। दोस्तों यहाँ पे बात की जाए realme ui 3.0 और Android 12 के अपडेट के बारे में, तो Realme 7 में यहाँ हमें realme ui 3.0 और Android 12 का ईयरली एक्सेस एप्लीकेशन वो 30 मार्च को हमें देखने को मिल गया था। तो आप देख सकते हैं Realme 7 भी एक काफ़ी पुराना डिवाइस है Realme का, और यहाँ पे भी पहले realme ui 1.0 चलता था, उसके बाद realme ui 2.0 का अपडेट आया, उसके बाद realme ui 3.0 का भी अपडेट यहाँ पे आने वाला है। और आगे जाके आपको इसके अंदर बीटा अपडेट भी देखने को मिल जाएगा और साथ ही साथ स्टेबल अपडेट भी आपको देखने को मिल जाएगा Realme 7 के अंदर। तो ये देखिए नंबर सीरीज़ और प्रो सीरीज़ दोनों, मतलब ये जो नंबर सीरीज़ है ये काफ़ी ओल्ड डिवाइस है, जैसे कि Realme 7 बहुत ही ओल्ड डिवाइस है, इसके अंदर भी हमें realme ui 3.0 और Android 12 का स्टेबल अपडेट देखने को मिल रहा है। ठीक है, तो Realme का जो क्राइटेरिया था वो यहाँ पे कहीं पे भी ब्रेक हो रहा है, जो ऑफिशियल क्राइटेरिया था। तो हमें एक उम्मीद लगा सकते हैं इससे कि Realme के जो ओल्ड डिवाइस है उसके अंदर भी अपडेट देखने को मिल सकता है। तो और दोस्तों यहाँ पे बात की जाए Realme 7 Pro जी काफ़ी ओल्ड डिवाइस है, मतलब 7 and 7 Pro Narzo 20 Pro ये सारे ओल्ड डिवाइस है जहाँ पे भी realme ui 3.0 का अपडेट देखने को मिल रहा है। और आप देख सकते हैं Realme 7 Pro के अंदर हमें तो ओपन बीटा अपडेट भी देखने को यहाँ पे मिल चुका है। तो आप सोच ही सकते हैं कि ओल्ड डिवाइस के अंदर भी Realme अपना 3.0 Android 12 का स्टेबल अपडेट प्रोवाइड कर रहा है। ठीक है।
दोस्तों अगर बात की जाए तो किन सारे ओल्ड डिवाइस को यहाँ पे देखने को मिल सकता है Realme UI 3.0 Android 12 update, तो हम यहाँ पे सिर्फ उन्हीं डिवाइस का नाम ले सकते हैं जो अब डिवाइस ये जो big update Realme UI 3.0 का बिग अपडेट है वो इसे झेल झेल सकते हैं। मतलब ये जो अपडेट है वो 2.0 से भी बहुत ही बड़ा है, मतलब दुगना है। तो ये जो इसका जो पावर एफिशिएंसी है वो बहुत ही ज़्यादा है। तो जिन सारे डिवाइस के रैम एंड स्टोरेज अच्छा हो वो सारे डिवाइस इस अपडेट को भेज मतलब झेल सकते हैं। उन सारे डिवाइस के अंदर शायद रियलमी कभी भेज सके, मतलब भेज दे आगे जाके, ऐसा भी हो सकता है। मगर हमने देखा है कि कभी-कभी रोड मैप से बाहर जाके भी रियलमी ने अपडेट दिया है, जैसे कि Realme Narzo 20 Pro हो गया। तो इसके अंदर हम बहुत सारे प्रो सीरीज़ के नाम ले सकते हैं, जैसे कि Realme 6 Pro, ठीक है, Realme X2 Pro हो गया जैसे, ठीक है, Realme 7 Pro को हमें तो यहाँ पे देखने को मिल ही रहा है, और साथ ही साथ Realme XT जैसे कि इन सारे डिवाइस को देखने को मिलेगा। अगर बात करें सी सीरीज़ C15 के बारे में तो सी सीरीज़ C15 के यहाँ पे कोई न्यूज़ नहीं है, वहाँ पे क्लियरली मेंशन है कि ना यहाँ पे Realme UI 3.0 Android 12 का अपडेट यहाँ पे नहीं देखने को मिलेगा, ठीक है। और साथ ही साथ Realme C15 Qualcomm edition के बारे में बात करें तो इसमें भी क्लियरली ना है, ठीक है। मगर फिर भी हम C15 के लिए क्वालकॉम एडिशन के लिए थोड़ा सा उम्मीद लगा सकते हैं, क्योंकि इसका जो पावर एफिशिएंसी है वो थोड़ा सा अच्छा है। आ, बात करें तो ओनली C15 के साथ C15 Qualcomm edition थोड़ा सा अच्छा है, तो इसमें हम थोड़ा सा उम्मीद रख सकते हैं। तो दोस्तों यही था वीडियो। वीडियो कैसी लगी ज़रूर नीचे कमेंट करके बताना, आपको इन्फॉर्मेटिव लगी तो लाइक करना। मैं मिलता हूँ आपके साथ एक और अपडेट के साथ, तब तक के लिए टाटा दोस्तों।